नमस्कार, NDC news देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अर्चना कौशल। NDC news हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और स्पेशल स्टोरीज। तो दोस्तों, देखना ये रहेगा कि आज NDC news में आपके लिए क्या है खास।
एक युवती ने दावा किया है कि वे यह सत्तानवे दिनों से उपवास कर रही है और इस दौरान उसने अन्न का एक भी दाना नहीं खाया है। वह जीवित रहने के लिए प्रकृति से एनर्जी लेती है। उसका डाइट प्लान भी चौंकाने वाला है। अमेरिका के मिनेसोटा की रहने वाली 25 वर्षीय और बियर प्राणवायु के माध्यम से स्वयं को जीवित रखे हुए हैं। वह खुद को ब्रीथेरियन कहती हैं। ब्रीथेरियन वे लोग होते हैं जिनका मानना है कि जीवित रहने के लिए भोजन की आवश्यकता नहीं है। डॉक्टरों ने उनको ऐसे डाइट प्लान के खतरों को लेकर चेताया है, लेकिन वह कहती हैं कि ये उनके लिए अच्छा है। वो बताती हैं कि उन्होंने कई वर्षों में कई तरह के डाइट प्लान फॉलो किए हैं। वे कुछ समय तक वेगन, शाकाहारी और रॉ वेगन भी रही। इसके बाद इस डाइट प्लान को फॉलो कर रही हैं। वह कहती हैं कि इस जीवन शैली में व्यक्ति को जीवित रहने के लिए श्वास के जरिए और आसपास की प्रकृति से ही एनर्जी लेनी होती है। कुछ लोगों ने उनको बताया है कि ये स्वास्थ्य के लिहाज से नुकसानदायक है।